नमस्कार स्टूडेंट्स, श्री रतनलाल कांवरलाल पाटनी राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय किशनगढ़ के YouTube channel C C E Raj Kishangarh पर आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, मैं महेंद्र कुमार वर्मा, सहायक आचार्य, व्यावसायिक प्रशासन विभाग। स्टूडेंट्स, बीकॉम पार्ट थर्ड के बिजनेस मैनेजमेंट के paper first principle of marketing, विपणन के सिद्धांत में आज का व्याख्यान है विपणन वातावरण यानी कि मार्केटिंग एनवायरनमेंट। इसकी हम अर्थ, परिभाषा एवं प्रकृति इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, नॉर्मली वातावरण का जो अर्थ है वो हम अपने आसपास का जो क्षेत्र है उससे समझते हैं। जैसे आपके आसपास भी जो वातावरण है जिसमें भौगोलिक क्षेत्र जो शामिल है, जिसमें चल और अचल घटक शामिल होते हैं, उसे हम वातावरण कहते हैं। जैसे आपके आसपास पेड़ पौधे, वायुमंडल, पर्वत, पहाड़, नदियाँ, जो भी आपके आसपास है वो आपके आसपास का वातावरण बनाता है। समूचा ब्रह्मांड भी एक विस्तृत वातावरण ही है और ब्रह्मांड में अनेक इकाइयाँ हैं जो हमको या हम ब्रह्मांड का जो वातावरण है उसको हम प्रभावित करते हैं। संस्था का अपना एक जिसी तरह अपन बात करें संस्था के लिए, तो संस्था का भी अपना एक भौगोलिक क्षेत्र होता है जिसमें उसको प्रभावित करने वाले अनेक गतिशील घटक विद्यमान होते हैं। ये आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक आदि कई तरह के घटक हो सकते हैं। प्रत्येक संस्था का विपणन कार्य इसी वातावरण में संपन्न किया जाता है। वातावरण ही विपणन प्रबंधकों के कार्यकलापों का मंच है। इस वातावरण के आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, वैधानिक, तकनीकी आदि घटक विपणन क्रियाओं को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि विपणन या किसी संस्था का जो आसपास का जो वातावरण है वो उसकी कार्यशैली या उसकी परफॉर्मेंस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है। स्टूडेंट, विपणन वातावरण का जो अर्थ है उसको हम सामान्यतः अगर सामान्य शब्दों में बात करें तो सामान्य वातावरण शब्द उन सभी घटकों के समूह को प्रकट करता है जो किसी भी इकाई के बाहर या आसपास विद्यमान होते हैं तथा ये घटक सामान्यतः उस इकाई के नियंत्रण के बाहर होते हैं। विपणन वातावरण की उन शक्तियों, दशाओं तथा घटकों से हम इसका अर्थ ये भी लगा सकते हैं कि विपणन की कार्यकुशलता को प्रभावित करते हैं तथा जिन पर विपणन प्रबंधक का कोई नियंत्रण नहीं होता। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप समझ सकते हैं कि विपणन वातावरण दो तरह का होता है, एक तो इंटरनल यानी कि आंतरिक और एक एक्सटर्नल यानी कि बाहर, बाहर का जो वातावरण है। इंटरनल वातावरण या इंटरनल का जो एनवायरनमेंट है वो संस्था उस पर अपना नियंत्रण कर सकती है, लेकिन जो नियंत्रण के बाहर है, जो बाहर का जो वातावरण है, उस पर किसी भी विपणन प्रबंधक या संस्था का सीधे-सीधे कोई भी हस्तक्षेप या उस पर नियंत्रण नहीं होता। और ये जो वातावरण है संस्था के कार्य को सीधे-सीधे प्रभावित करता है। अगर हम परिभाषाओं में बात करें, वितरण वातावरण की जो परिभाषाएँ हैं उसमें बहुत से विद्वानों ने अलग-अलग तरह की परिभाषाएँ दी हैं, लेकिन हम यहाँ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट या दो जो प्रमुख विद्वान हैं उनकी परिभाषाओं को सम्मिलित कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले फिलिप कॉटलर तथा आर्मस्ट्रॉन्ग, ये दो लेखक हैं या जो विद्वान हैं, इन्होंने मिलकर जो परिभाषा दी है वो है एक संस्था के विपणन वातावरण में विपणन के बाहर के वे सभी कारक एवं शक्तियाँ सम्मिलित हैं जो लक्ष्य ग्राहकों यानी कि टारगेट कस्टमर के साथ सफल संबंध बनाने एवं उन्हें बनाए रखने की विपणन प्रबंध की योग्यता को प्रभावित करती है। स्टूडेंट्स में आप देखेंगे कि इसमें विपणन के बाहर मतलब मार्केटिंग एनवायरनमेंट जो है वो विपणन के बाहर के वे सभी कारक हैं जिस पर किसी विपणन प्रबंधक का सीधा-सीधा कोई नियंत्रण नहीं होता। ये जो कारक एवं शक्तियाँ हैं वो उस एक विपणन प्रबंधक या विपणन का जो टारगेट कस्टमर है, जो लक्ष्य ग्राहक है, उनसे संबंध बनाने एवं उन संबंधों को बनाए रखने की जो योग्यता है उसको प्रभावित करते हैं। जिससे आप समझ सकते हैं कि बाहर का जो वातावरण है, जैसे अगर राजनीतिक हम बात करें तो अगर किसी भी देश की अगर राजनीतिक व्यवस्था स्थिर अस्थिर रहती है या बार-बार चेंज होती रहती है या उसमें ज़्यादा स्थिरता नहीं होती, तो वो एक जो स्थिति होती है वो सीधे-सीधे एक विपणन और उसका जो कस्टमर है, उसके जो टारगेट कस्टमर है उसको वो प्रभावित करती है। इसी तरह हम बात करें दूसरा जो दूसरे जो विद्वान है प्राइड तथा फेरेल, ये भी दो विद्वान हैं प्राइड तथा फेरेल, उन्होंने इसके बारे में कहा है विपणन वातावरण में वे सभी बाह्य शक्तियाँ मतलब बाहर की शक्तियाँ सम्मिलित हैं जो किसी संगठन के संसाधनों जैसे कि मानवीय, वित्तीय, प्राकृतिक, कच्चा माल तथा सूचनाएँ की प्राप्ति तथा उत्पादों, उत्पाद में माल, सेवाएँ या विचार मतलब प्रोडक्ट, सर्विस और थॉट्स के सृजन को प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से प्रभावित करती है। मतलब ये इसमें भी हम देखते हैं कि विपणन वातावरण के बाहर की वे शक्तियाँ सम्मिलित होती हैं इसमें, जो कि विपणन जो संगठन के संसाधन हैं उनकी प्राप्ति और जो संगठन या जो संस्थान है वो जो उत्पाद की जो डिलीवरी अपने कस्टमर को कर रहा है, जैसे माल, सेवाएँ और विचार के सृजन, मतलब उन्हें नए रूप में कस्टमर को के सामने रखने की जो क्रिया है या जो प्रक्रिया है उसको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट दोनों रूप से प्रभावित करती हैं। इसमें हम देख सकते हैं कि बार बार जैसे जो शक्तियाँ या जो कारक हैं वो आप देखेंगे विपणन प्रबंधक के नियंत्रण में नहीं है। अगर हम अब इसके जैसे विपणन की प्रकृति के बारे में अगर हम बात करें, या प्रकृति या जो इसका नेचर है एनवायरनमेंट का वो कैसा होता है, या इसको कौन से ऐसे घटक हैं जो ज़्यादा प्रभावित करते हैं, जिसमें इसमें सबसे पहला जो घटक है वो है गतिशील वातावरण। स्टूडेंट, प्रत्येक संस्था के विपणन प्रबंध का एक गतिशील वातावरण होता है, उसे अपने इसी वातावरण में कार्य करना पड़ता है। मतलब कोई भी संस्था का आप भी समझ सकते हैं कि जो वातावरण है वो हमेशा गतिशील ही होगा, मतलब स्थिर कोई भी चीज़ नहीं होगी, क्योंकि उसमें प्रत्येक दिन कोई ना कोई नई वस्तुएँ भी आएँगी, नए थॉट्स भी आएँगे, नए, नए लोगों से संपर्क भी होगा। ये जो सब वातावरण है ये सब गतिशील है, इसीलिए ये जो गतिशील वातावरण है ये विपणन प्रबंध की जो प्रकृति है उसको प्रभावित करता है। यह इसकी अपन कह सकते हैं कि ये इसकी एक विशेषता भी है। दूसरा है आंतरिक एवं बाह्य वातावरण। संस्था का मैंने पहले भी डिस्कस बताया आपको कि विपणन का जो वातावरण है वो दो तरह का होता है, आंतरिक एवं बाह्य। आंतरिक मतलब इंटरनल, बाह्य मतलब एक्सटर्नल। दो तरह के इसमें वातावरण होते हैं। विपणन प्रबंध का अपना आंतरिक एवं बाह्य दोनों ही प्रकार का वातावरण होता है। विपणन प्रबंध अपने आंतरिक वातावरण पर प्राय नियंत्रण कर लेता है, लेकिन जो बाहर का जो वातावरण है उस पर वो नियंत्रण नहीं कर पाता। तो इसलिए एक विपणन जो प्रबंध है उसको अपने बाह्य वातावरण के अनुरूप ही ढलना होता है। तीसरा है भौगोलिक सीमा, जियोग्राफिकल लिमिट। प्रत्येक विपणन प्रबंध के बाह्य वातावरण की एक भौगोलिक सीमा होती है। यह सीमा विपणन प्रबंध के कार्य क्षेत्र के अनुसार विस्तृत एवं संकुचित हो सकती है। मतलब आपका जो विपणन प्रबंध है उसका कार्य क्षेत्र क्या है? आप एक जिले में सीमित हैं, आप एक स्टेट में सीमित हैं, आप एक देश में सीमित हैं, या आपका जो कार्य क्षेत्र है वो देश के बाहर भी है। ये जो भौगोलिक सीमा है ये मतलब अपने कार्य क्षेत्र के अनुसार बड़ी और छोटी हो सकती है, और ये भी विपणन प्रबंध का जो वातावरण की प्रकृति है उसको प्रभावित करती है। अगला जो घटक है वो है गतिशील घटक।
विपणन प्रबंध का वातावरण गतिशील घटकों से बनता है। ये आप जानते हैं कि घटक आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक, भौगोलिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, तकनीकी आदि प्रकृति के हो सकते हैं। ये घटक निरंतर परिवर्तनशील या गतिशील होते हैं, न कि स्थिर या चिरस्थायी। मतलब ये जो घटक हैं, जैसे आर्थिक हो गया, सामाजिक, राजनीतिक, ये आप देखेंगे समाज में भी बदलाव होता है, देश की राजनीतिक स्थितियों में भी बदलाव होता है, संस्था के भौगोलिक क्षेत्र में भी, संस्था उसमें भी बदलाव होता है कि संस्था अभी छोटे स्तर पर काम कर रही है, फिर बड़े स्तर पर काम करने लगती है। धार्मिक स्तर, सांस्कृतिक स्तर और टेक्नोलॉजी, तकनीकी मतलब इसमें भी बहुत से रूप में परिवर्तन अपने को देखने मिलते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये स्थिर नहीं होता, चिरस्थायी नहीं होती, इसमें परिवर्तनशील होते रहते हैं। अगला है परस्पर निर्भर घटक। स्टूडेंट्स, गतिशील वातावरण के घटकों की एक प्रमुख विशेषता या प्रकृति होती है कि ये घटक परस्पर निर्भर नहीं होते। वस्तुतः ये सभी घटक एक दूसरे को परस्पर प्रभावित करते हैं तथा परस्पर निर्भर भी होते हैं। मतलब ये घटक आत्मनिर्भर नहीं हो सकते, एक दूसरे पर निर्भर जरूर होते हैं। आर्थिक घटक सामाजिक घटकों को, राजनीतिक घटक तकनीकी घटकों को, धार्मिक घटक सामाजिक घटकों को तथा इसी प्रकार अन्य घटक आपस में एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तथा एक दूसरे पर निर्भर भी रहते हैं। अगला जो पॉइंट है वो है संसाधनों का विनिमय, एक्सचेंज ऑफ रिसोर्सेज। प्रत्येक संस्था का विपणन विभाग अपने संसाधन बाह्य वातावरण से प्राप्त करता है। मतलब अपना जो उसके रिसोर्सेज हैं वो बाहर के वातावरण से से प्राप्त करता है, जिसमें कि श्रम, मेन पावर अपन कह सकते हैं, पूंजी, कैपिटल, यंत्र, उपकरण, टेक्नोलॉजीज, इक्विपमेंट्स, रॉ मटेरियल, कच्चा माल, मानव संसाधन, ह्यूमन रिसोर्सेज और फाइनेंस। ये सभी जो वात, जो घटक हैं ये एक विपणन विभाग को संस्था के बाहर से ही प्राप्त होते हैं और इन्हीं संसाधनों की मदद से एक विपणन जो प्रबंधक है या एक जो संस्था है वो आगे कार्य करती है। इन संसाधनों का उपयोग करके ही विपणन प्रबंध अपने कार्यों एवं उद्देश्यों को पूरा करता है। अगला जो पॉइंट है वो है सूचनाओं का विनिमय, मतलब एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन। विपणन प्रबंध अपने बाह्य वातावरण से सूचनाओं का आदान प्रदान भी करता है। सर्वप्रथम विपणन प्रबंध अपने बाह्य वातावरण का अध्ययन करता है और अपने आर्थिक, तकनीकी, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक वातावरण आदि के संबंध में कुछ अनुमान भी लगाता है। मतलब एक विपणन प्रबंधक अपने बाहर के वातावरण से सूचनाओं का संकलन भी करता है, उस पर विचार विमर्श भी करता है और वो सूचनाएँ दूसरी संस्थाओं को भी देता है, मतलब वो लेता भी है और देता भी है। जो सूचनाएँ उसके काम की होती हैं, जो दूसरी संस्थाओं के पास है तो वो उनसे लेता भी है और अपनी जो अपने पास जो सूचना है वो दूसरों को देता भी है। विपणन प्रबंध इन सूचनाओं का अपने कार्यों के निष्पादन में उपयोग करता है। इन्हीं के आधार पर विपणन प्रबंध उत्पादन, विक्रय, वित्त आदि कार्यों का नियोजन करता है। इसके साथ साथ अपने कार्यों का निर्णयन और नियंत्रण भी करता है। स्टूडेंट्स, अब इसमें आप देख सकते हैं कि कभी-कभी विपणन प्रबंध अपनी स्वेच्छा से भी बाह्य वातावरण को सूचनाएँ उपलब्ध कराता है और बाहर के का जो वातावरण है उनसे सूचनाएँ अपने लिए काम में भी लेता है। अगला जो पॉइंट है वो है विस्तृत बाजार। विपणन प्रबंध का वातावरण ही उसका विस्तृत बाजार होता है। विस्तृत बाजार से मतलब हम ये समझ सकते हैं कि जो किसी भी विपणन प्रबंध का जो कार्य क्षेत्र है वो बहुत ही बड़े स्तर पर होता है। उसके लिए देश की सभी भौगोलिक सीमाएँ खुली होती हैं। विपणन प्रबंध अपनी संस्था द्वारा उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं को अपने वातावरण में उपलब्ध करता है। ये वातावरण जब उन्हें स्वीकार करता है तो संस्था का निरंतर संचालन होता रहता है। अगला जो पॉइंट है उसमें आप देखेंगे वातावरण की आवश्यकता की संतुष्टि। स्टूडेंट्स, वातावरण प्रत्येक संस्था से अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि की अपेक्षा रखता है। कि जो वातावरण, जैसे भी अपन भी देखते हैं कि जैसे अगर आप बाहर हैं तो आप हमेशा ये अपेक्षा करते हैं कि हमेशा गर्मी ना पड़े, हमेशा सर्दी ना पड़े, या मतलब हर एक वातावरण से आप एक संतुलित आवश्यकता की संतुष्टि की अपेक्षा रखते हैं। इसी तरह से जो विपणन प्रबंध है या जो संस्था है वो भी अपने संस्था का जो वातावरण है उसे आवश्यकता की संतुष्टि की अपेक्षा रखती है। जो संस्था वातावरण की इस अपेक्षा को पूरा नहीं कर पाती उस संस्था का शनैः शनैः स्वतः ही अंत हो जाता है। विपणन प्रबंध इस दायित्व को पूरा करने हेतु निरंतर अपने वातावरण का अध्ययन एवं विश्लेषण करता है। अगला पॉइंट है चुनौतियाँ एवं बाधाएँ। स्टूडेंट्स, चुनौतियाँ एवं बाधाएँ हर विपणन प्रबंध के कार्य क्षेत्र अपन किसी संस्था के लिए काम करें उसके लिए अपने वातावरण में हमेशा उपस्थित रहती हैं। प्रत्येक संस्था के विपणन प्रबंध को अपने वातावरण में कार्य करने तथा उसकी अपेक्षाओं को संतुष्ट करने में अनेक चुनौतियों एवं बाधाओं का सामना करना पड़ता है। जिस संस्था का विपणन प्रबंध इन चुनौतियों एवं बाधाओं के बीच उपयुक्त अवसरों की खोज कर लेता है वह संस्था सफल हो जाती है। और जो ऐसा नहीं कर पाता, जिन चुनौतियों उन बाधाओं पर पार नहीं पा पाता या उनका समाधान नहीं खोज पाता, उसका अस्तित्व स्वतः ही बाजार से समाप्त हो जाता है। अगला है निरंतर संपर्क।
प्रत्येक संस्था के विपणन प्रबंध को अपने वातावरण से निरंतर संपर्क बनाए रखना पड़ता है। इस हेतु उसे द्विमार्गीय संचार टू वे कम्युनिकेशन व्यवस्था करनी पड़ती है। इसके माध्यम से विपणन प्रबंध वातावरण में हो रहे परिवर्तनों की जानकारी प्राप्त करता है। कोई भी विपणन प्रबंधक अगर बाहर से सूचनाएँ प्राप्त नहीं कर, करेगा या बाहर का जो वातावरण है उसका संपर्क में नहीं रहेगा तो वह अपने लक्षित उद्देश्यों को कभी भी प्राप्त नहीं कर सकता। इसलिए उसे हमेशा टू वे कम्युनिकेशन का मार्ग अपनाना चाहिए और बाहर के वातावरण में जो भी सूचनाएँ उपलब्ध हो उन्हें स्वीकार करना चाहिए। अगला है परिवर्तनों के अनुरूप परिवर्तन। स्टूडेंट्स, हम ये कहते हैं कि प्रत्येक व्यवसायिक संस्था एवं उसका विपणन कार्य उसके अपने वातावरण की उपज है। संस्था अपने विपणन कार्य उसके अपने वातावरण की उपज होता है। ये कथन बहुत ही सटीक है। उसका जो भी स्वरूप उभरता है, यानी कि जो भी संस्था का जो भी स्वरूप उभरता है, वह उसके वातावरण का ही परिणाम है। जो एक संस्था के आसपास का जो वातावरण है बाहर का, उसके अंदर उसका उभरना या उसकी तरक्की उस वातावरण के ऊपर ही निर्भर करती है। आप इसमें देख सकते हैं कि संस्था के अस्तित्व को स्थिर बनाए रखने के लिए वातावरण के घटकों के अनुरूप ही अपनी नीतियाँ, व्यूह रचनाएँ एवं कार्यकलाप में परिवर्तन करना पड़ता है। इसमें हम देखेंगे जैसे जो परिवर्तन जैसे होते हैं ग्राहकों की रुचि में होते हैं, फैशन, जीवन शैली, उत्पादन तथा वितरण तकनीक, सरकारी नियम एवं नीतियाँ, सामाजिक मूल्य, प्रतिस्पर्धा की स्थिति, अर्थचक्र की स्थिति आदि में परिवर्तन होते रहते हैं और इन्हीं परिवर्तनों के अनुरूप एक विपणन प्रबंधक को अपना विपणन वातावरण भी परिवर्तित या परिवर्तन उसमें करता रहना चाहिए। अगला पॉइंट है सभी घटकों के लिए उत्तरदायी। स्टूडेंट्स, विपणन प्रबंध वातावरण के सभी घटकों के प्रति उत्तरदायी होता है। यह नागरिक समुदाय, उपभोक्ताओं, कर्मचारियों, विनियोजकों, प्रतिस्पर्धी संस्थाओं, राजनीतिक या सरकारी व्यवस्था, अर्थव्यवस्था जिसमें राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय शामिल होती हैं आदि सभी वातावरण की जो घटक हैं उसके प्रति एक विपणन प्रबंधक का जो वातावरण है या विपणन प्रबंधक है वो उत्तरदायी होता है। अतः विपणन प्रबंधक को अपने निर्णयों एवं कार्यों को करने से पूर्व इनके हितों को भी ध्यान रखना पड़ता है। स्टूडेंट्स, लास्ट जो पॉइंट है इसका 14 नंबर, वो है विपणन प्रबंध भी वातावरण को प्रभावित करता है। स्टूडेंट्स, प्रत्येक संस्था का विपणन प्रबंध बाह्य वातावरण की शक्ति एवं प्रभाव से प्रभावित होता है तथा कुछ सीमा तक वह स्वयं भी बाहर के वातावरण को प्रभावित करता है। प्रत्येक संस्था के विपणन प्रबंधक पर बाहर के वातावरण का बहुत अधिक प्रभाव होता है। इसके कई कारण हैं, जिसमें सर्वप्रथम विपणन प्रबंध बाह्य वातावरण से ही अपने आवश्यक संसाधन एवं सूचनाएँ बाजार से प्राप्त करता है।
इनके अतिरिक्त यही वातावरण ही उसके लिए अनेक अवसर एवं चुनौतियाँ भी प्रदान करता है। जब विपणन प्रबंधक बाहर के वातावरण से कुछ संसाधन या कुछ सूचनाएँ प्राप्त करता है तो उसके लिए बाहर से सूचनाओं के साथ साथ चुनौतियाँ और अवसर भी आते हैं। यह इसके लिए अनेक प्रकार के संकट एवं बाधाएँ भी उत्पन्न करता है। इन सब के कारण बाह्य वातावरण विपणन प्रबंधक को अनेक तरीके से उसके लिए ये कारगर साबित हो जाता है। स्टूडेंट, इन सब के कारण अब अब देख सकते हैं कि दूसरी ओर जो प्रत्येक संस्था है उसका विपणन प्रबंध भी कभी-कभी अपने बाहर के वातावरण से कुछ घटकों को प्रभावित करने की स्थिति में होता है। जैसे कि आप देखेंगे बहुत कोई कोई कंपनी, आप देखेंगे कि अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी के शेयर्स खरीदती हैं या किसी आ, किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करती है तो आप देखेंगे कि वह जो बाहर का जो वातावरण है वो भी चेंज होता है। जैसे शेयर मार्केट में जैसे बहुत सी बार होता है कि अगर किसी बड़ी कंपनी ने किसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है तो जिस कंपनी में वो इन्वेस्टमेंट कर रही है उस कंपनी का शेयर जो बाज़ार है या उसके जो भाव है शेयर के वो इंक्रीज़ हो जाते हैं, बढ़ने लगते हैं। तो अपन ये कह सकते हैं कि जो किसी कंपनी का इंटरनल जो फैक्टर्स है, जो वातावरण है, वो बाहर के वातावरण को भी प्रभावित करता है। स्टूडेंट्स, अब आप सोचेंगे कि हमने जो आज ये जो इसमें हमने अध्ययन किया है विपणन वातावरण का अर्थ, परिभाषा और उसकी प्रकृति, इसके बारे में अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप हमारे चैनल के जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आप अपना क्वेरी डाल सकते हैं, हम उसका समाधान आपके लिए करेंगे। आप किशनगढ़ कॉलेज, राजकीय महाविद्यालय जो किशनगढ़ कॉलेज है उसके चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।